नमस्कार किसान बहिए जो कभी बी किसान को घाटा नहीं देती आपको मुनाफ़ा होना निशेटे उसमें यहीं आप उसमें तो आप उसमें लाकों की कमाई कर सकते हैं एक तो दूसरा होगा हमारा क्योंने हुळेश्टे राइटी एड़ोरइडे तो पहले घृति वाट involves में कुछा यूब आप मर चांस होते हैं और चांस के हमें चांस हों शांस होटे हैं गयंति क्यों बग्यानिक शुर्ड़ा के Сब्सक्राइब तरीके सर तरीके को समझने को सिफित करेंगे और ड्रे आपको उसकी शुर्ण सब्सक्राइब करना चाहते हैं तो एक शेयर जरूर करें अपने पर अगले वीडियो बनाने के लिए वीडियो के लिए कि नहीं हुआ यहाथ है कि थंटके आचे वीडियों करते हैं और अपनाने के महें दोस्तों करते हैं तो अक्टोंबर और नॉंबर के मेंदे में इसकी हम ट्यपी करते हम लगाते हैं जो सबसे जाद गाए महिप्ट कि कर लें तो आको ज़्यादा के चाल से तो आप के चांस होते हैं तो आपके लिए बहुत सही समय है उसकी यूजरा बनाने के लिए टी कहेती कर लें तो आपको और क्या करना है जोस्तों बैगन की खेती आप यह थोड़ी अगेती कर लेते हैं यानि कि आप मई और जून के बीच में जदी आप टीपी कर लेते हैं थोड़ा सा अरली हो जाता है वरसाथ में तो आपकी जो फसल है वह अगस्त और सितंबर के महीने में आपकी चालू हो जाती है उस समय दू से अटमर के डाफ चालू है न है थे आप सेब खेती काना चाहते हैं तो फिर आप जूराई और अगस्त में भी इसकी टीपी कर सकते हैं तो यह हो गड़ दिसमिद्टे उस तों बैगन के खेती कि जो कि कि किसी प्रकार की आपकी मिट्टी हो वो गया उप्योगते है यदि बेगन की खेती है थो बहुत बढ़िया है और यदि आपकी काले मिट्टी है तो आप बिना मल्चिंग की तो फिकान मीट्छी भीधन की खेती ही बिलकुल ना ना यह सबसे ज़्यादा आपको ध्यान रखनी वाली बात यह है मिट्टी के संबन्द में कि जिस मिट्टी का आप चायन करें जिस खेट का चायन करें आप तो बहां पर पानी का फराओ नहीं होना चाहिए जलने का से की बहुत अच्छी विवस्ता होनी चाहिए ज़िए अपकी जलन बढ़ानी है और उंची बनाने के साथ साथ को मल्चिंग भी उसमें करनी है दूसरी बाताती है दोस्तों की मिट्टी का पर रिक्षण अप ज़रूर करवाएं जब आप मिट्टी का प्रेशन करवाते हैं तब यह जनकारी हो जाते कि आपकी जमीर पर किस खात की आ सकता जा कंपनियों की यदि आफ सीड लेते हैं आप अपने हिसाब से चैन कर लें कि आपको काला पटा चाहिए यहारा चाहिए आप जो उचित आपको लगे आपकी मार्केट हैसाब से ताप उसका चैन करें जैसे विराइटी में आपको बहुत बढ़ी है आप बैंग निकलान में खभाई-गेट में आप ऌही आप झैन कर सकते हैं तो स возьर के सहीं सामय है रास्ट अपराइल में आप नरसरी को लगा सकते हैं और पुरी मैं मैं आपकी नरसरीlandsी तयार हो जाएं कि और आप फर्ट जून में यदि आप टेपी करते हैं अपने खेट पर तो आपको बढ़िया रेट मिले के चांस है क्योंकि आपका जो बैगन है वह सही जो बैगन भी लगे हुए है वह सारे बैगन हमारे समाथ हो जाएंगे आपके जून और जुलाई में तो जब यह समाथ इसके बाद जो के आशैल की बात करें तो दोस्तों छोटी पाहिमाता हमारा रोग प्रभंधन तो यह आपको बहुत ज्यादा आते हैं बैगन पर और इसके बजो नम पर आता बहुता थ्रिफ्स याप जो इसमें दूस्से कं हमला करते हैं और रहीवात फंगस की तो फंगस भी बैगन पर बहुत कम लगते हैं, तो फंगर समन्दी आपको ज़्यादा सोचने की गिरूत नहीं, आप नारमल यदि फंगी साइट का इसमाल करते हैं, तो आपको जो बैगन की फसले वो बहुत बढ़िया होती है, इसमें कोई ज्यादा दिक्कत की बात नहीं है, सबसे ज् है, जो अपकी डाल है, उसकी बैगन की वो टूटने लगती है, तो आपको जो पौदा है, वो बढदी नहीं ले पाता, और आपको काफी परसानियों के सामना करना पड़ता, इसलिए इसका जो नियंतर है, आपको करना पड़ेगा, जोस्तों बैगन की खेती में रोग प्र बन्थन के बारे हम जानकारी, अब रही वाए दोस्तों, लास्ट जो हमारा पाइंट होगा तो अपने खेत पर वेराइटी लागए थी वो ती बिया उतकल, और जिसके हमें बहुत बढ़िया रेट मिले, हमें दस रोपे से काम रेट नहीं मिले, और जो अधिक्तम रेट र मिला हमें वीनार उतकल का वो मिला लगबग तीन सो से तीन सो वीस कुंटल पर इगड के हिसाफ से, वहीं अधि दूसों बारा की बात करें तो इसका जो उत्पादन है, वो काफी ज्यादा है, हमने इसको लगा के नहीं देखा है, लेकिन जो दूसरे किसान उनने वीनार मार्केट पर थोड़े रीट उसके कम मिलती है, वीनार उतकल की अपिक्छा, तो उत्पादन जो एवरेज है, उसको देखें हम तो लगबग तीन सो कुंटल हम मान के चलें कि अगर आपका बढ़ी अमेंटनेस आप ड्रेप और मल्चिंग पर कहती करते हैं, तो आपको जो लगबग तीन सो कुंटल हम उसको मान के चल सकते हैं, तो अब हम बड़ कर देए वीडियो की वीचियस बातबन, इसका लिख हाओ उसके बारे में हम आपसे चर्चा करनेबर ले कि कि एह हमें जो क्या खाए हैं और क्या क्र्च आपको आ सकते हैं हैं इसका कि groupe कि वह नहीं नहीं को खार तरो हमारा के झुताई और बैड़ के खारच खाता है दूसरा जो होता है इसमें यूदाई और बनाने का खर्च होता है डिस्वर जो कब वह होता है हमारा अधार काद याने की बेसल डोज में आउंगो लगभाग तीन दार रुप की खादा को डालने होगी। जिसमें एक भकार्च होता है उमारा इसमें की जुताई और बैड बनाने का खर्च होता है। दूसरा जो खार्च होता है, बो होता है हमारा अधर का दिखाने की बेसल दोज, बेसल दोज में आउगा लगबग 3,000 रुपे की खादाव को डालने होगी। होता है हमारा इसमें की जुताई और बैडड बनाने का खर्च होता है दूसरा जो खर्च होता है वह था हमारा अधार का दियने की बेसल डोज में आपको लगबाग 30,000 रुप की खाद आपको डालने होगी जिसमें की 50 जी डीएपी और 25 केजी पोटास और 25 केजी सुपर और 5 के लिए सलपर आपको डालना होगा तीसरे जो खर्च होगा वह को दोस्तों बीज का बीज और नरसरी का तो यदि आप खुद नरसरी बनाते हैं तो आपको लगभग तेन जार उपर का खार जाएगा बीज और आपका यो दवाई खाद उसमें रही उसके सहीड जो चौन्ता खर्च होगा वह होगा तुस्तों आपका खाद और दवाई का भोग खाद वो खाद आपका लगभग तीससे जार रुपर जिसमें वाटर सरफल ले खाद और आपकी इंसेट की समंदी जो दबाईया रहेंगी वो रहेंगी पांच वा जो खर्च होगा वो होगा मल्चिंग पेपर का खर्च तो मल्चिंग जो पेपर है आपका लगबख 6 बिंडल एक इकड़ पर लगते हैं तो उसके साफ से दो हजार रुप यह दी आप एक बिंडल का मानते है कीमत जो की 20 माइकरन की है हमारी तो उसके साफ से हमारे 12 रुप उसके हो जाते हैं फिर इसके बाद लेवर का खर्च तो लेवर का खर्च आपका सुरुआस से लेकर आखरी तक जो खर्च होगा वहोगा लगबख 30,000 पर इ खर्च होंगे आपको बंधाई करने पड़ेगी बैटे की आज दी आपको भटा हाइट ले लेता है उस समय आपको बंधाई करने पड़ती है तो उसमें जो इस्टेक खर्च आएगा बूलागा दस जार रुप खर्च आएगा जिसमें कि आपको सुतिली बगरा प्लास्ट कि णरिक का मिलता है तो आप तो आप हम बात करें गांव मेंडिये लेकिन आपको इसलिए मैंनेज्मेंट बछाहा रिकी करना तो आपको बैगन की खेती में जदा उतने खर्चे नहीं होते हैं लेकिन एक लाक रुपी लगा रुपे लगाने के बाद आपको दो लाक रुपे का हैं तो यह बहुत फाइदे का सोधा है यदि आप बैकन की खेती का प्लान कर रहे हैं तो आप यकिन मानी आप अगे थी अगर थोड़ा कर लेते हैं तो आपको ज्यादा बुना और मिलने किसमें चांस बढ़ जाते हैं तो सब्सक्राइब करें और चैनल वीडिया आपने हैं चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही मिलते हैं अगरे वीडियो में तब तक लिए नमस्का जये हिन जये किसान जये जये